सर्विकल डिस्चार्ज में बदलाव आना, यौन इच्छा में वृद्धि हो जाना, ब्रेस्ट का कोमल होना और अचानक से आपके शरीर के तापमान का बढ़ जाना, इन सारी बातों के पीछे क्या संकेत हो सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहाँ पर आज के वीडियो में हम प्रेगनेंसी के बारे में कुछ ऐसी बातें जानेंगे जिन्हें अगर आप सही तरीके से फॉलो करती हैं तो आप जल्दी से जल्दी कंसीव कर सकती हैं, आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट हो सकती हैं। इसीलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके शरीर में fertilization हो रहा है, fertilization कितने दिन के बाद होता है और आपके periods खत्म होने के कितने दिन बाद आपका गर्भ ठहर जाता है। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं, आप जल्दी से जल्दी माँ बनना चाहती हैं, तो आपको इन तीनों ही बातों के बारे में पूरी जानकारी होना चाहिए। अगर आप जानना चाहती हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहती हैं, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके शरीर में fertilization कब होता है और आपको कैसे पता चलेगा कि आपके शरीर में इन दिनों में fertilization हो रहा है। फ्रेंड्स, इस एक बात को जानने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि अगर आपका ओवुलेशन पीरियड शुरू हो गया है तो आपके शरीर में कुछ अलग तरीके के लक्षण नजर आने लग जाती हैं, जैसे कि आपके जो सर्विकल डिस्चार्ज है वो पहले की अपेक्षा अभी बदल जाएगा, यानी कि व्हाइट डिस्चार्ज में पहले की अपेक्षा बदलाव आ जाएगा। आपकी यौन इच्छा वृद्धि हो जाएगी, यानी कि आपका कांटेक्ट बनाने का खुद से ही मन करेगा, आपकी बॉडी में एक अलग तरीका का बदलाव आना शुरू हो जाएगा। आपकी ब्रेस्ट पहले की अपेक्षा अभी एकदम से सॉफ्ट कोमल हो जाती है और ओवुलेशन के टाइम पर आपके शरीर का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है, यानी कि इन दिनों में आपका शरीर गर्म रहने लग जाता है। अगर ये चार लक्षण आपको अपने शरीर में नजर आ रहे हैं तो फ्रेंड समझ जाइए कि आपके ओवरी में अंडा बनना शुरू हो गया है और इन दिनों में अगर आप कांटेक्ट बनाती हैं तो ये कंसीव करने का सबसे बेस्ट डेज होते हैं। इसके बाद अब एक सवाल है जो आपके मन में भी आ रहा होगा कि जो fertilization है वो आपके periods के कितने दिन बाद होता है या फिर periods के कितने दिन पहले होता है। ये बात जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो ओवुलेशन है वो कब शुरू होता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपकी जो पीरियड साइकिल है वो कितने दिन की है। अगर आपकी जो पीरियड साइकिल है वो 28 से 30 दिन की है तो आपका जो ओवुलेशन है वो आपके पीरियड आने से 14 दिन पहले या 14 दिन बाद शुरू हो जाता है। और फ्रेंड्स, यही वो समय होता है जब अगर आप लगातार कांटेक्ट बनाती रहती हैं, रिलेशन बनाती रहती हैं, तो इन दिनों में आप कंसीव कर लेती हो। आपके पीरियड के 14 दिन बाद आपके शरीर में ओवुलेशन शुरू हो जाता है और यह लगभग 5 से 7 दिन तक आपके शरीर में होता रहता है। ओवुलेशन डेज में महिला की ओवरी से एक अंडा रिलीज होकर आपके फेलोपियन ट्यूब में आ जाता है, जहां पर कांटेक्ट बनाते समय पुरुष का जो स्पर्म है वो महिला के एग से फर्टिलाइज होता है और जब ये एग फर्टिलाइज हो जाता है तो फर्टिलाइज होने के बाद यह जो एग है वो महिला के गर्भाशय की दीवार से प्रत्यारोपित हो जाता है और इसके बाद ही आप कंसीव कर लेते हो, यानी कि आप प्रेग्नेंट हो जाते हो। तो फ्रेंड्स, कंसीव करने की जो प्रोसेस है वो इस तरह से होती है, इसके बारे में आपको ठीक जानकारी होना बहुत जरूरी है। और फ्रेंड्स, जैसे ही आप कंसीव कर लेते हो तो आपके शरीर में कुछ अलग तरीके के बदलाव आना शुरू हो जाती हैं, जिन्हें प्रेगनेंसी के सबसे पहले और शुरुआती लक्षण माना जाता है। जैसे कि जैसे ही आप कंसीव कर लेते हो तो आपके टॉयलेट का जो रंग है वो पहले की अपेक्षा गहरा गाढ़ा पीला हो जाता है। आपको टॉयलेट के साथ हल्की फुल्की ब्लीडिंग भी हो सकती है, जिसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बोलते हैं। इसके साथ ही आपको आपके पेट के निचले हिस्से में, प्राइवेट पार्ट में हल्की फुल्की ऐंठन और दर्द महसूस हो सकता है। आपके पैरों में, आपकी कमर में आपको दर्द फील हो सकता है। इसके साथ ही आपको चक्कर, कमजोरी, थकान महसूस हो सकती है। ये जो लक्षण है वो आपके शरीर में कंसीव करने के तुरंत बाद से ही नजर आने लग जाते हैं। इसके बाद ही जैसे ही आप कंसीव करते हो तो इसका जो सबसे शुरुआती लक्षण होता है वो होता है आपकी ब्रेस्ट में, यानी कि कंसीव करने के बाद से आपकी ब्रेस्ट पहले की अपेक्षा अभी एकदम से टाइट हो जाएगी। आपके ब्रेस्ट को छूने पर आपको दर्द महसूस होगा, ऐसा लगेगा कि आपके ब्रेस्ट में गांठें हो गई हैं। लेकिन जब आपका ओवुलेशन पीरियड चल रहा होता है उस टाइम पर आपकी जो ब्रेस्ट है वो एकदम से सॉफ्ट और कोमल हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ओवुलेशन और कंसीव करने के टाइम पर आपके ब्रेस्ट में इस तरह का कुछ बदलाव आता है जिसको आपको गहराई से देखना होगा। तो फ्रेंड्स, ये कुछ लक्षण हैं जो कि आपको कंसीव करने के तुरंत बाद से ही नजर आते हैं। इसके बाद आपको और भी कई सारे लक्षण नजर आ सकते हैं, जैसे कि आपका पीरियड मिस होना, पीरियड मिस होने के बाद से आपको चक्कर आना, उल्टी होना, आपका बीपी लो हो जाना, आपको कमजोरी महसूस होना, आपको चक्कर आना, आपकी बीपी हाई या लो हो जाना, इस तरह के और भी कई सारे लक्षण आपको नजर आ सकते हैं। इसके अलावा आपके मूड चेंज हो सकता है। आपको कई बार ऐसा लगेगा कि आप खूब सारा, आपका मूड एकदम से चिड़चिड़ा सा हो गया है और इस टाइम पर आपकी जो खाने की इच्छा है वो बढ़ सकती है, क्योंकि कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जैसे ही वो कंसीव कर लेती हैं तो उन्हें फूड क्रेविंग होना शुरू हो जाती है। कहीं खट्टी चीज खाने का मन होता है, कहीं चटपटी चीज खाने का मन होता है, तो कभी मीठी चीज खाने का मन होता है। इसके साथ ही कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जिनकी जो नाक है वो उसकी जो स्मेल करने की क्षमता है वो बढ़ जाती है, यानी कि खाने की कुछ चीजों में से उन्हें गंदी बदबू आने लग जाती है, जिसकी वजह से उन्हें एलर्जी होती है, वो नाक बंद करके घूमा करती हैं। कई सारी चीजों को देखकर उन्हें उल्टी आना शुरू हो जाती है, उबकाई आना शुरू हो जाती है, बार-बार आपको टॉयलेट आ सकती है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ लक्षण है जो कि आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद से ही अपने शरीर में नजर आ सकती हैं। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हो तो आपको इन सारी बातों के बारे में पता होना चाहिए कि आपका ओवुलेशन टाइम क्या है, आपकी पीरियड साइकिल क्या है, आपका फर्टिलाइजेशन कैसे होता है, कब होता है, आपके periods के कितने दिन बाद होता है, और आपका जो ओवुलेशन पीरियड है वो कितने दिन तक चलता है, आपके प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षण क्या होती है, इन सारी बातों के बारे में आपको पूरी जानकारी होना ही चाहिए, तभी आप अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय कर सकती हैं। अगर ये वीडियो देखने के बाद आपको अपने लिए इन्फॉर्मेटिव लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।